हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है आयुष और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो NMMS की पिछली वीडियो में जिसमें मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको 2020-21 का डिस्कस कर रहा था, हमने क्वेश्चन नंबर 62 तक जो है वो डिस्कस कर लिया था। और पिछली वीडियो में जो एक क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर 57 वो छूट गया था, तो उसको इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे पहले, और उसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर 63 से जो है आगे स्टार्ट करेंगे। और सबको पता ही है कि NMMS के मैट में जो है वो 90 क्वेश्चन होता है, तो इस वीडियो में या मोस्ट प्रोबेबली अगली वीडियो में जो हम लोग मैट पार्ट को ख़त्म कर चुके होंगे और सेट पार्ट में जो है इंटर करेंगे। तो मैट पार्ट जो है वो हमारा इस वीडियो या अगली वीडियो तक ख़त्म हो जाएगा आपका 2020-21 के क्वेश्चन का, और सेट पार्ट जो है उसमें हम लोग एंटर करेंगे और उसके क्वेश्चन को जो हम लोग सॉल्व करेंगे। तो इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन नंबर 57 जो पिछली वीडियो में छूट गया था उसको डिस्कस कर लेते हैं, और उसके बाद क्वेश्चन नंबर 63 से लेकर आगे जो भी जहाँ तक हो सकता है इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे, क्योंकि 62 तक जो हम लोग ने पिछली वीडियो में डिस्कस किया हुआ था। तो आप लोग को ये वीडियो कैसी लग रही है और इसमें क्या इंप्रूवमेंट हो सकती है, ये सब आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों को समझ में आ रहा है या नहीं, या मुझे और क्या जो है इम्प्रूवमेंट करनी चाहिए। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मैं इस तरह की वीडियोज़ लेकर आता रहता हूँ। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये है वो क्वेश्चन नंबर 57 जो कि पिछली वीडियोज़ में हमारा छूट गया था। तो देख लेते हैं सबसे पहले क्या है ये क्वेश्चन। ऐसा कुछ क्वेश्चन है, यहाँ पे 60 है, 2 6 3 4, ये 6 है, और एक और है आपका 48 लिखा हुआ, 48 1 4 5 2। इसमें हुआ क्या देखिए, तीन प्लस दो यहाँ किया हमने, तीन प्लस दो और छः प्लस चार, तो तीन प्लस दो यहाँ हो जाता है पाँच और छः प्लस चार हो जाता है दस। तो इसको पहले हमने गुना किया तो आ जाता है पचास प्लस इसमें कर दिया दस, तो ये हमारा आ गया साठ। इसमें हमने क्या किया, पाँच प्लस एक ये हमारा आ गया छः, चार प्लस दो ये आ गया छः, इन दोनों को गुना किया छत्तीस और इसमें किया प्लस बारह, तो ये हमारा आ गया अड़तालीस। अब इसमें क्या है देखिए, आपका ऐसा कुछ क्वेश्चन है, तीन चार दो एक, हमने किया तीन प्लस चार सात, एक प्लस दो तीन, दोनों को गुना किया, सात गुना तीन आ गया हमारा इक्कीस। अब इसमें हमने दस जोड़ा, इसमें हमने बारह जोड़ा, तो इसमें हम चौदह जोड़ेंगे, तो इक्कीस प्लस चौदह जोड़ेंगे आ जाएगा हमारा पैंतीस। तो इसका ऑप्शन टू जो है वो सही हो जाएगा, जो कि है पैंतीस यानी थर्टी फाइव। तो ये था क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन जो पिछली वीडियो में छूट गया था, कुछ स्टूडेंट्स ने कमेंट भी किया था। तो चलिए अब अगले क्वेश्चन को देखते हैं।
अगला क्वेश्चन आपका question number sixty three. Question number sixty three बोलता है कि एक विद्यार्थी से किसी संख्या में 16 जोड़ने और 10 घटाने के लिए कहा गया था, परंतु उसने गलती से 16 घटा दिए और 10 जोड़ दिए। इस प्रकार उसको उत्तर जो है वो 14 प्राप्त हुआ। सही उत्तर क्या था? तो मान लेते हैं कि x में हमें घटाने या जोड़ने को बोला गया, तो x में हमें करना क्या था, 16 जोड़ना था और 10 जो है घटाना था और हमें आंसर बताना था। अब क्या हुआ, उसने x में क्या किया, गलती से 16 घटाया और 10 जोड़ दिया और उसको 14 आंसर मिल गया। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, x की वैल्यू निकाल लेंगे, तो ये आ जाएगा x plus सोलह माइनस दस, सॉरी माइनस सोलह प्लस दस माइनस सिक्स इक्वल टू आ जाएगा हमारा चौदह। तो x जो था वो हमारा था चौदह प्लस छः बीस, और हमें करना क्या था, हमें x में सोलह जोड़ के दस घटाना था। अब x हमारा बीस है, तो बीस में हमें क्या करना था, सोलह जोड़ना था, दस घटाना था। तो इससे क्या आ जाता, बीस प्लस सोलह छत्तीस माइनस दस छब्बीस, तो छब्बीस जो है हमारा आंसर होगा और छब्बीस ऑप्शन नंबर टू में है, तो हम लोग कहेंगे कि इसका ऑप्शन नंबर टू जो है वो सही है। अब अगला क्वेश्चन है कि बी की आयु ए की आयु से चार वर्ष कम है। क्या बोला है कि बी की आयु जो है वो ए की आयु से चार वर्ष कम है और डी की आयु सी की आयु से चार वर्ष कम है, तो डी की जो आयु है वो सी की आयु से चार वर्ष कम है और ए की आयु का एक बटा चार है, तो डी की आयु जो है वो ए की आयु का एक बटा चार है। अब पूछा है कि यदि सी की आयु आठ वर्ष है तो बी की आयु सी की आयु की कितनी गुनी है। तो यदि सी की आयु आठ वर्ष दी हुई है ना, तो यहाँ से हम डी की आयु डायरेक्टली निकाल सकते हैं कि सी की आयु है आठ वर्ष माइनस चार, क्योंकि डी की आयु जो है सी की आयु से चार वर्ष कम है, तो डी की आयु हमारी चार वर्ष आ गई। अब जब डी की आयु जो है वो ए की आयु की एक बटा चार है, तो ए की आयु जो हो जाएगी वो हो जाएगी चार गुना डी की आयु, और डी की आयु चार वर्ष है तो चार गुना चार ए की आयु सोलह वर्ष आ जाएगी। अब जब ए की आयु सोलह वर्ष आ गई तो हम यहाँ बी की आयु निकाल सकते हैं। अब बी की आयु जो है वो ए की आयु की चार वर्ष कम है, तो ये आ गया सोलह माइनस चार बारह। अब हमें पूछा था कि बी की आयु डी की आयु की कितनी गुनी है, तो ये रही आपकी बी की आयु, ये रही आपकी डी की आयु। बी की आयु जो है वो है बारह वर्ष, डी की आयु है चार वर्ष, तो चार गुना तीन बारह होता है, तो हम लोग कहेंगे कि बी की आयु जो है वो डी की आयु की तीन गुनी है, तो इसका ऑप्शन नंबर एक जो है वो सही हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है, एक संख्या ऐसी है जिसमें यदि चार, बारह व सोलह से भाग दें तो प्रत्येक दशा में तीन से असफल रहता है। यदि वह संख्या सात से पूर्णतः विभाजित हो तो वह संख्या निम्नलिखित में से कौन सी है।
तो सबसे पहले हमें बोला है कि वह जो संख्या वो सात से पूर्णतः विभाजित है। तो इसमें ट्रिक क्या है वो देखिए, हम पहले यही देख लेंगे ना कि आंसर में सात से कौन कौन सी संख्याएं विभाजित है। आंसर में अगर एक ही संख्या सात से विभाजित होगी तो वही संख्या जो है वो आंसर हो जाएगी। अब यदि यहाँ आप इसे सॉल्व करने बैठ जाएंगे क्वेश्चन में आपका तीन, तीन से चार मिनट पाँच मिनट को टाइम तो लगने ही वाला है क्योंकि बड़ा क्वेश्चन है, और वो टाइम जो है वो आपका बर्बाद ही गया, क्योंकि अगर हम लोग देखें तो इक्यावन जो है सात से विभाजित है ही नहीं, एक सौ पंचानवे सात से विभाजित है ही नहीं, निन्यानवे सात से विभाजित है ही नहीं, एक ही संख्या बचती है एक सौ सैंतालीस जो कि सात से विभाजित है, तो यही इसका आंसर होगा। अब इसे आप सॉल्व करने में चार से पाँच मिनट अपना वेस्ट करेंगे तो हो सकता है कि आगे आपको क्वेश्चंस बनाने में समय जो है आपको कम मिले। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, डायरेक्ट एक सौ सैंतालीस को टिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। वैसे इसको बनाने का प्रोसीजर क्या है मैं बता देता हूँ। हम लोग सबसे पहले चार, बारह और सोलह का एलसीएम निकाल लेंगे जो कि आ जाएगा फोर्टी एट यानी अड़तालीस। अब जो है अड़तालीस आपका आ जाएगा। अब होगा अड़तालीस प्लस अड़तालीस प्लस तीन, इसको चेक करेंगे, फिर अड़तालीस गुना दो प्लस तीन इसको चेक करेंगे, फिर अड़तालीस गुना तीन प्लस तीन इसको चेक करेंगे और चेक करेंगे कि कौन सी संख्या जो है वो सात से विभाजित होती है और वो हमारा आंसर हो जाएगा। लेकिन हम लोग हमने यहाँ क्या किया, हमने डायरेक्ट यहाँ एक सौ सैंतालीस मार्क कर दिया क्योंकि एक यही संख्या है जो कि सात से विभाजित है, जिसका ऑप्शन नंबर चार जो है वो सही होगा। अब अगला क्वेश्चन है कि ए बी एक साथ काम करते हुए किसी काम को छः दिनों में पूरा करते हैं, जबकि केवल ए उसी काम को नौ दिनों में पूरा कर पाता है, तो बी अकेला उस काम को कितने दिनों में पूरा कर पाएगा। अब क्या है कि ए और बी जो है यानी ए प्लस बी दोनों मिलके जो है वो छः दिन में पूरा करता है, तो एक दिन में दोनों कितना काम करेगा, एक दिन में जो है वो दोनों मिलके एक बटा छः काम करेगा। अब क्या है, और ए जो है उसी काम को नौ दिनों में पूरा करता है, तो ए अकेला उस काम को अगर नौ दिनों में कर रहा है तो एक दिन में ए जो है एक बटा नौ भाग काम करेगा। तो अगर ए प्लस बी मिलके एक बटा छः काम कर रहा है, यदि ए प्लस बी मिलके एक दिन में एक बटा छः काम कर रहा है और ए जो है वो एक बटा नौ भाग काम कर रहा है, तो एक बटा नौ प्लस बी बराबर हो जाएगा एक बटा छः, तो बी जो हो जाएगा हमारा एक बटा छः माइनस एक बटा नौ, तो यहाँ हमारा आ जाएगा, हमारा आ जाएगा छः माइनस चार, तो हम, आ जाएगा दो बटा छत्तीस, दो एक दो से ये कट जाएगा अठारह बार में, तो 18 दिन जो है ये हमारा आ जाएगा कि बी जो है वो 18 दिन में वो काम पूरा करेगा। तो इसका ऑप्शन नंबर टू जो है वो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सही संबंध दर्शाने वाला डायग्राम का पता लगाइए। तो है सेकेंड, मिनट, घंटा। तो सेकेंड जो है, सेकेंड सबसे छोटा होता है, इससे बड़ा होता है मिनट, इससे बड़ा होता है घंटा। तो ऐसा किसमें है? ऐसा अगर हम लोग देखें तो ऑप्शन नंबर चार में है, तो ऑप्शन नंबर चार जो है इसका वो सही हो जाएगा। अगला है विद्यालय शिक्षक विद्यार्थी। तो ये हमारा विद्यालय, विद्यालय में शिक्षक भी होते हैं, विद्यार्थी भी होते हैं, तो ऐसा जो है विद्यालय शिक्षक विद्यार्थी का संबंध है, तो इसका ऑप्शन नंबर एक जो है वो सही हो जाएगा। अगला है तमिल गुजराती पंजाबी। तो तमिल, गुजराती, पंजाबी तीनों जो है वो अलग-अलग हैं, तीनों अलग-अलग भाषाएं, तो इसका ऑप्शन नंबर टू जो है वो सही हो जाएगा। अगला है डीजल इंजन, डीजल इंजन व रेफ्रिजरेटर के बीच के संबंध को कौन सी आकृति प्रदर्शित करती है? तो ये हमारा इंजन, इंजन में आता है डीजल इंजन और रेफ्रिजरेटर एक अलग चीज़ है, तो हमारा इसका है ऑप्शन नंबर तीन जो है वो सही हो जाएगा कि इंजन जो है, इंजन का एक प्रकार है डीजल इंजन और रेफ्रिजरेटर जो है एक अलग प्रकार है, तो ऐसा जो है हमारा ऑप्शन नंबर तीन में है, तो ऑप्शन नंबर तीन जो है वो सही हो जाएगा। अब है निम्नलिखित प्रश्न निम्नांकित आकृति पर आधारित है, जिनमें तीन प्रकार के व्यक्तियों को तीन विभिन्न आकृतियों द्वारा प्रदर्शित किया गया है। त्रिभुज जो है वो अंग्रेजी बोलने वालों को, वर्ग हिंदी बोलने वालों को और वृत्त जो है वो मराठी बोलने वालों को प्रदर्शित करते हैं। तो क्वेश्चन हमारा क्या है कि अंग्रेजी बोलने वालों की कुल संख्या कितनी है? तो अंग्रेजी उतने लोग बोल रहे हैं जो जो त्रिभुज में है। अब त्रिभुज में यहाँ दो है, दो, फिर यहाँ एक है प्लस एक, और यहाँ पर जो है तीन है तो प्लस तीन, तो ती, दो प्लस एक तीन प्लस तीन छः, तो कुल छः लोग हैं जो कि अंग्रेजी बोल रहे हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर टू जो है वो सही हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है हिंदी बोलने वालों की कुल संख्या कितनी है? तो हिंदी बोलने वाले कितने हैं? जो हमारा वर्ग में उतने हिंदी बोलने वाले हैं, तो वर्ग में है एक प्लस सात, एक प्लस सात प्लस यहाँ पर है तीन और छः, तो तीन प्लस छः, यहाँ है पाँच प्लस चार, तो ये हमारा हो जाएगा प्लस पाँच प्लस चार। तो इतने लोग जो हैं वो हिंदी बोल रहे हैं, तो ये कितना हो जाता है सात एक आठ, आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह और छः सत्रह, सत्रह और पाँच हमारा हो जाता है बाईस और चार छब्बीस लोग जो हैं तो टोटल हिंदी बोल रहे हैं, तो छब्बीस इसका ऑप्शन नंबर एक में है, तो हम लोग कहेंगे इसका ऑप्शन नंबर एक जो है वो सही है। अब है मराठी बोलने वालों की कुल संख्या कितनी है? तो मराठी बोलने वालों की कुल संख्या जो है, तो मराठी उतने लोग बोल रहे हैं जो इस वृत्त में है, तो यहाँ जा रहा है छः प्लस तीन नौ, नौ और चार तेरह, तेरह और आठ इक्कीस, तो इक्कीस लोग जो है वो मराठी बोल रहे हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर चार जो है वो सही हो जाएगा। अगला है कितने अंग्रेजी बोलने वाले आदमी ऐसे हैं जिन्हें हिं-, जो हिंदी तथा मराठी दोनों बोल सकते हैं? तो ऐसे व्यक्ति जो हिंदी, अंग्रेजी और मराठी तीनों बोल सकते हैं। तो जो तीनों का ओवरलैपिंग होगा, यानी जहाँ तीनों होगा तो ये तीन लोग जो हैं ये त्रिभुज में भी हैं, वृत्त में भी हैं और वर्ग में भी है। तो हम लोग कहेंगे कि तीन लोग जो हैं वो हिंदी, अंग्रेजी, मराठी तीनों बोल सकते हैं, इसका ऑप्शन नंबर तीन जो है वो सही हो जाएगा। अगला है कितने हिंदी बोलने वाले आदमी हैं जो अंग्रेजी तथा मराठी भी बोल सकते हैं? हिंदी बोलने वाले कितने ऐसे आदमी हैं जो अंग्रेजी तथा मराठी बोल सकते हैं? तो हिंदी बोलने वाले वर्ग में, और ये इंग्लिश तथा मराठी दोनों बोल सकते हैं। अब इंग्लिश बोलने के लिए आपको आना पड़ेगा त्रिभुज में, मराठी बोलने के लिए आपको आना पड़ेगा वृत्त में। तो तीन ही ऐसे आदमी हैं जो हिंदी बोलने वाले हैं और अंग्रेजी और मराठी भी बोल सकते हैं। तो अब तीन जो है यहाँ अगर हम देखें तो ऑप्शन में है ही नहीं। तो ये क्वेश्चन जो है वो हो सकता है क्वेश्चन कुछ और होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन सिमिलर चौहत्तर में भी था। तो
तो इस क्वेश्चन के साथ ही जो है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव तक का क्वेश्चन जो है वो ख़त्म होता है। और इसका आगे क्वेश्चंस को भी मैंने बनाया हुआ था वीडियो, लेकिन अभी जब मैं देख रहा हूँ तो उसका जो ऑडियो है वो प्रॉब्लम कर रहा है और वो ऑडियो सही से है नहीं, तो इसके आगे क्वेश्चंस को मैं आगे की वीडियोज़ में डिस्कस करूँगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।